है बराबर में, आप खुद ही बता दीजिए क्या चल रहा है।
नमस्कार, मैं हूँ Rakhi Sawant और बहुत जल्द मैं Rakhi Sawant कलाल बनने वाली हूँ।
या राखी
दलाल दलाल या कलाल?
कलाल, Rakhi Kalal.
बट ये सब लोग करण जौहर कब से आपको दलाल दलाल बोलते हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता।
अगर करण जौहर ने मुझे Deepak kalal से दीपक दलाल कहा तो मैं उसको करण शौहर कहूंगा, ऐसा मैंने उसे जवाब दिया है। तो मुझे नहीं लगता है कि वो फ्यूचर में मुझे दलाल कहेगा डार्लिंग।
पहले हाथ तो निकालो, अभी शादी हुई नहीं है।
ओके ओके।
अच्छा, तो लव स्टोरी कैसे स्टार्ट हुई थी?
जी
किसने किसको प्रपोज किया, कहाँ किया?
जी।
मैं एक्चुअली YouTube की दुनिया का बादशाह हूं और मेरे जो वीडियोस हैं वो काफ़ी वायरल हो रहे हैं और शायद ही कोई ब्यूटी क्वीन है जो मुझे मेरे वीडियो से बची है। तो राखी ने जब मेरे वीडियोस देखे तो उसने पाया कि कौन है हट्टा कट्टा तगड़ा मुस्टंडा।
और मैं शौक होके बेहोश होके गिर गई।
हाँ, तो इसने मुझे जो है राखी ने मेरे वीडियो देखे और मुझे पता चला कि राखी जी ने, जो कि इतनी बड़ी सुपरस्टार है और उन्होंने सलमान, शाहरुख, आमिर खान सबके साथ बड़े बड़े आइटम सॉन्ग्स किए हैं, तो मैं भौचक्का रह गया, हक्का बक्का रह गया। और मैंने मेरी मम्मी को कहा कि मोमा ये देखो Rakhi Sawant ने मुझे रिक्वेस्ट भेजी है, और मैं खुशी के मारे झूमने लगा। और उसके बाद में प्यार हमारा परवान चढ़ते गया।
10 साल तक इन्होंने अपने सीने में, अपनी छाती में हमारा प्यार दबा के रखा है 10 साल तक।
डेफिनेटली, क्योंकि 10 साल, क्योंकि Rakhi Sawant मतलब एक तकिया को मैंने Rakhi Sawant बना के रखा था।
हेलो, तकिया कलाम कहते, तकिया नहीं।
नहीं मतलब जो हम सोते हैं ना, तो जो मुलायम तकिया जिसको हम साथ में लेकर सोते हैं, तो हाँ, तो उसके साथ में खिलवाड़ करते रहा करते रहा।
ओहो, वो तकिया क्या?
हाँ, मतलब उसको सहलाना बलखाना जो पूरी इंडिया करती है, उसमें क्या क्या कौन सी बड़ी बात है यार।
ओके,
तो उसमें कोई भौचक्का रहने वाली बात नहीं, क्योंकि राखी की जो फिगर जो है, उसके बूब्स बूटी उसकी जो है वो पूरी यूथ दीवानी है। और मैं बहुत खुश हूं कि आखिर ये बूटी, या मतलब ये जो तुम्हारी बूटी है जड़ी बूटी से बनी है, मतलब ये ओरिजिनल है ना।
that is thanks to my doctor. या बूटी, बूटी मतलब
बूटी मतलब ये हिप्स जिसे हम कहते हैं, जिसे हम लिप्स से प्यार करते हैं, हिप्स।
हिप्स नहीं, हिप्स तो असली है।
हाँ हाँ, तो वही बस, तो इसीलिए जो है मैं प्यार हो गया। बहुत से लोगों को एक्चुअली राखी के बूब्स पसंद है, लेकिन Deepak kalal को अगर आप पूछोगे तो उसे राखी की बूटी पसंद है। तो
मैं अपनी बूटी का इंश्योरेंस करा रही हूँ 70 CR का।
और मुझे ऐसा लग, हाँ डेफिनेटली, क्योंकि उसकी जो बूटी जो है वो बहुत प्रेस्टिजियस है। और 70 CR dollars या रुपीज, रुपीज
डॉलर ज्यादा है कि रुपीज ज्यादा है?
डॉलर्स,
ओ नहीं, इंडिया में मैं रुपीज ठीक है।
हाँ तो चलेगा, बट बहुत बहुत अच्छी इनकी बूटी है और इनकी बूटी को कोई भी बीट नहीं कर सकता है और मैं बहुत खुश हूँ।
मेरी बूटी तो अच्छी है, आपकी बूटी के बारे में जरा बात कीजिए। आपकी बूटी इतनी टूटी हुई क्यों है?
देखो, हमने वर्जिनिटी टेस्ट करवाई है राखी, और मेरी जो वर्जिनिटी टेस्ट है,
फट चुकी है आपकी बूटी, इतनी फटी हुई क्यों है, टूटी हुई क्यों है आपकी बूटी? कहाँ कहाँ जाते हैं आप, क्या करते हैं?
देखो एक्चुअली मेरे साथ सुनो, इसमें मेरी
बार बार आप हर मीडिया में आपकी वीडियो में कहते मेरी बूटी बचा लो, मेरी बूटी, मेरी बूंद बूंद बूंद, क्या बूंद बूंद लगा रखा है?
सुनो,
बूंद बूंद लोग तरस रहे पानी को, आप बूंद बूंद बचा रखा है आपने।
एक्चुअली ऐसे नहीं है। तीन पंजाबी लड़कों ने मेरे साथ बल्ले बल्ले की करने की कोशिश की, हाँ, और उन्होंने मुझे तहस नहस किया था और उसमें मेरी क्या गलती है?
बल्ले बल्ले में बलात्कार कैसे, क्या हुआ है, कैसे हुआ हादसा?
एक्चुअली मैंने मेरे चूचियों को पियर्सिंग किया था और मैं पंजाब में घूम रहा था, तो वो लोग शराबी थे और उसके बाद में वो ललचा गए, उनके पैर फिसल गए और वो मेरे साथ आके कुछ कुछ ऐसे करने लगे जिसे समाज अहमियत नहीं देता है। और उसके बाद में उन्होंने मेरे साथ,
लेकिन आप तो एक लड़का है, तो आपकी चूचियों को कोई कैसे सलाह सकता है? और आपकी बूटी को कोई तहस नहस कैसे करता है?
ये जब पंजाबी शराब पीते हैं,
आपका कैसे बलात्कार हो गया, कैसे हो गया ये? आपने पुलिस कंप्लेंट कर क्यों नहीं करवाई?
मैं पुलिस के पास गया, उन्होंने भी मुझसे वही एक्सपेक्ट किया। और
आप अभी यहाँ हमारी शादी की बात करने आए हैं या आपकी बूटी का रोना रोने आए हैं?
नहीं, मैं शादी की ही बात कर रहा हूं यहां पर, लेकिन आपने बात पीछे से छेड़ी, इसीलिए मैंने उसे उजागर की।
तो बात तुम्हारे पीछे की है तो पीछे से ही छेड़नी पड़ेगी ना।
हाँ, तो वैसे मैंने मेरे वर्जिनिटी टेस्ट की है और अभी जो है वो मेरी बूटी सुरक्षित है और मुझे नहीं लगता है कि इससे अभी तुम्हें फ्यूचर में कोई हानि होगी।
नहीं, खंडाला घाट हो गई है अब आपकी बूटी, मैंने सर्टिफिकेट देखा।
तो आपकी ट्रेन, तो आप ये ट्रेन लेकर चढ़ो ना, प्रॉब्लम क्या है आपको?
नहीं, लेकिन आपकी क्यों, आप ऐसा क्यों करते हैं?
नहीं, देखो, ये मैंने नहीं किया, जो भी किया वो लोगों ने किया, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। उसके ऊपर मैंने वीडियो भी डाला।
आपकी कोई गलती नहीं है, आप प्लेट में लेके घूम रहे हैं वो बूटी को, कह रहे आपकी कोई गलती नहीं है।
राखी, तुम समझने की कोशिश करो, वो लोगों ने मेरे तन बदन,
आपकी बूटी का इतनी इंजर्ड है, ठीक है, बूटा का क्या हाल है?
नहीं, मेरा जो बूटा है वो बिल्कुल भी टूटा नहीं है। और जब तुम लॉस एंजलिस में आई थी तब मैंने तुम्हें मेरे मर्दानगी का एहसास करवाया है। और इनफैक्ट बहुत जल्द हम Rakhi Sawant डॉल लेकर आ रहे हैं।
वाह, रियली?
या, और ये डॉल जो है वो पूरे इंडिया को सेटिस्फाई करेगी, एक सिलिकॉन डॉल होगी। और जिस तरह पे यहाँ पे कांड हो रहे हैं, हाँ, मतलब जिस तरह से इंडिया में गलत कांड हो रहे, लड़कियों को छेड़ा जा रहा है, तो वो डॉल के सहारे लोग सेटिस्फाई हो जाएंगे।
What? सेटिस्फाई करेगी मतलब वो कैसे?
अरे मतलब तुम एक सिलिकॉन, नहीं नहीं नहीं, ये जो डॉल है ये सिलिकॉन की मुलायम डॉल होगी और उसको लोग यूज करने के बाद वो शांत हो जाएंगे और क्राइम बढ़ना बंद होगा, ऐसी मेरी सोच है।
गालियां देगी वो डॉल, गालियां देगी तो
और ये जो मेरी सोच है, क्योंकि वो लोगों को ऑर्गेजम्स मिलेंगे और वो ऐसे कुछ गलत काम नहीं करेंगे फ्यूचर में।
कैसे शांत हो गए? What?
राखी, तुम्हें अग्री करना होगा, ये एक सोशल वर्क है।
ये पति है कि पतीला?
राखी, इसमें गलत कुछ नहीं है, तुम समझने की कोशिश।
कोई तो अपनी बीवी की इज्जत बचाता है, ये क्या कर रहा है?
अरे ये एक सामाजिक, मेरे जो विचार है वो आज इंडिया में लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन 1000 साल के बाद लोग डेफिनेटली कहेंगे कि मैं सही हूं। राखी, अगर हमें भारत में जो अत्याचार लड़कियों के ऊपर हो रहे हैं उसको बचाना है,
तुम मेरी डॉल बना के बचाओगे क्या?
लेकिन लोग वर्चुअली करेंगे, वो प्रैक्टिकली तो मैं ही करूंगा ना, और कोई नहीं करेगा।
अरे लेकिन कोई तो अपनी बीवी को बचाना चाह रहा है, तुम तो खुद सार्वजनिक हो, मुझे सार्वजनिक बना रहे हो।
राखी, उससे जो दुष्परिणाम होने वाले,
तुम्हें पता है ना कि मैं पवित्र हूं।
मुझे पता है कि तुमने तुम्हारे इंटरव्यू में कहा है कि तुम एक मंदिर हो, टेम्पल हो। अरे तो मैं ही तो पुजारी हूं ना जो घंटी बजाऊंगा, और कौन बजाएगा मंदिर में?
घंटी तुम बजाते रहे ना अपनी, ना तुम्हारे पास घंटा है ना घंटी, कैसे बजाओगे?
अरे जो से मैंने लॉस एंजलिस में बजाई थी, ऐसे मत करो राखी। मैंने मेरे मर्दानगी का इसको प्रूफ दिया है राखी को, और राखी तुम्हें ये बात माननी पड़ेगी पूरे मीडिया के सामने कि Deepak kalal एक हाचा काचा मर्द है।
मैं तो कितनी खुश थी कि तैमूर की डॉल बनी है, सब लोग कितना प्यार उससे करते हैं और आप मेरी डॉल बनाएंगे एलए से, ये क्या कर रहे हो?
नहीं नहीं, अरे मैं तो सपनों में खो गया। मुझे ऐसे लगा कि काश तुम वो सिलिकॉन की डॉल बन चुकी हो और मैं तुम्हें सहला रहा हूं, बलखा रहा हूं, फुसला रहा हूं।
तो मुझे तो ऐसा लगा था कि आप मेरी डॉल बनाएंगे और हर जगह मेरी डॉल आएगी, लेकिन आप तो मेरी डॉल का बलात्कार करवा रहे हो। Very bad.
नहीं नहीं, देखो इसको गलत वे में ना ले। इनफैक्ट आप बिलीव नहीं करोगे, हमारी जो शादी जो है उसकी सुहागरात की लाइव हम लोग करने वाले हैं, क्योंकि बहुत से इंडिया में लोग हैं।
सुहागरात सुहागरात सुहागरात, मेरे को तो तंग आ गई हूँ सुहागरात से। पहले शादी की तो बात करो, हम कहाँ कौन से कार्ड आपने किससे छपवाए, मेरा ड्रेस किससे बनवाया, शादी कहाँ करेंगे, कौन जेवर बनाएगा?
सुनो सुनो, हेलो, ये शादी जो है,
हल्दी का ड्रेस अलग, एक मिनट, हल्दी का ड्रेस अलग, मेहंदी का ड्रेस अलग, संगीत का ड्रेस अलग, शादी का ड्रेस अलग।
ये शादी नंगी हो।
सुनो सुनो सुनो, नहीं एक मिनट, एक मिनट, पहले मुझे बात कंप्लीट करने दो। तुम शादी से पहले इतने झगड़े कर रहे हो, शादी के बाद क्या करोगे? सुनो पहले, जैसे मैं सब हीरोइनों के एक एक मैंने सुना दीपिका का ड्रेस 1 करोड़ में बना है, तो मेरा शादी का ड्रेस 10 करोड़ में तो बनना ही चाहिए।
देखो ये जो हमारी शादी होगी ये नंगी पुंगी शादी होगी।
हाँ?
हाँ राखी, इसमें तुम ड्रेस नहीं पहनोगी, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग जो है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रही है।
नंगी पुंगी शादी?
अगर हम कपड़े पहनते हैं तो हमारा टेम्परेचर बढ़ता है, हमारा टेम्परेचर बढ़ता है तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है, ऐसे नासा के रिसर्च में साबित हुआ है। और इसीलिए ये शादी नंगी पुंगी होगी। राखी प्लीज तुम्हें इसके लिए अग्री करना।
तो ये नासा वालों ने हमको ही बोला क्या नंगा होने के लिए, और दूसरों की क्यों नहीं बोलते नंगा होने?
राखी, इसमें जो पैसे बचेंगे 10 करोड़, वो हम गरीबों को वीवो और ओप्पो ले जो यूज कर रहे हैं उनको हम आईफोन गिफ्ट करेंगे। बहुत से लोग ऐसे इंडिया में हैं जो इस तरह से मोबाइल यूज कर रहे हैं उनको हम आईफोन गिफ्ट करेंगे। राखी समझने की कोशिश करो।
कैसा खच्चर पति होने वाला है जो खुद की बीवी को नंगी करके दूसरों को ओप्पो वीवो X1 बांट रहा है।
राखी देखो, तुम समझने,
अरे होने वाले पति तो तुम्हें तो डूबकर मर जाना चाहिए।
मैं तो तुम्हारे प्यार में डूबकर मर चुका हूं, इसलिए गोते मार रहा हूं डार्लिंग। मतलब उसमें मुझे नहीं लगता है कुछ गलत है।
नहीं आप बताओ, संगीत का ड्रेस कितने कितने CR का है? मेहंदी का ड्रेस
नहीं नहीं देखो, मुझे पता नहीं है कि तुम क्यों इतनी इंटरेस्टेड हो मेहंदी होने में और ये पीली हल्दी लगाने में। डार्लिंग ये पीली हल्दी लगाने से मुझे लगता है कि तुम जल्दी से, नहीं नहीं, जल्दी से ढीली हो जाओ तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
पीलिया हो जाता है क्या? तो ढीली?
प्लीज राखी तुम समझने की कोशिश करो।
अरे हम हिंदुस्तानी हैं, अंग्रेज नहीं है। हमारे को रस्म और रिवाज होते हैं, हल्दी लगाई जाती है, मेहंदी लगाई जाती है।
हेलो, तुम हिंदुस्तानी हो लेकिन तुम्हारा ये जो पति है ये लॉस एंजलिस से है डार्लिंग। मैं तो अमेरिकन हूं तो तुम,
लॉस एंजलिस लग ही रहा है ये बिल्कुल लॉस ही है।
हाँ नहीं नहीं, लेकिन मैं बहुत बेनिफिट्स दूंगा तुम्हें, बहुत हम लोग एंजॉय करेंगे, हमारे 20 बच्चे होंगे और तुम्हें पता है कि ये सब,
मुझे इतना दुख, पहले तुम 2 मिनट चुप बैठो, कब से बोले जा रहे हो औरत की तरह, मुझे भी तो बोलने दो। सब मुझे सोशल मीडिया पे गालियां दे रहे, तुम्हारा पति खड़ा नहीं हो सकता, खड़ा नहीं हो सकता, खड़ा नहीं हो सकता। उठो जरा, खड़ा होके दिखाओ, देखो खड़ा हो सकता दुनिया वालों, देखो खड़ा हो गया,
हाँ अभी तुम लेट के बताओ। नहीं I mean,
इधर खड़ा हो गया। 2 मिनट चुप बैठो, बैठ चुप बैठो।
हाँ ठीक है,
खड़ा नहीं हो सकता तुम्हारा पति का, खड़ा नहीं हो सकता। हो गया खड़ा, देखो हो गया।
तो अभी सबको विश्वास हो गया।
अभी नीचे बैठ जाओ।
हाँ एक मिनट, तो अभी सबको विश्वास हो गया कि हाँ, तो जो लोग मेरे बारे में ये गलत धारणाएं लोगों की है, मुझे लगता है उनकी धारणाएं तब बदलेगी जब उनकी गर्भधारणाएं होगी।
के खड़ा होता है?
मुझे तो अभी ऐसे ही लग रहा है।
किसकी गर्भधारणा होगी?
नहीं मतलब जो लोग मेरे बारे में ऐसी अफवाहें फैला रहे हैं।
पहले तो ये बताओ कि तुमने मेरा वर्जिनिटी सर्टिफिकेट क्यों लिया, ये बताओ पहले। क्या तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं था?
देखो नहीं नहीं देखो, राखी पहले से ही पवित्र,
अपने 4 डॉक्टर को भेज दिया मेरी करने के लिए।
और तुमने जो मेरे पिछवाड़े का वर्जिनिटी सर्टिफिकेट मांगा उसका क्या?
पहले तुमने मेरा वर्जिन सर्टिफिकेट मांगा। अभी अभी खुश हो ना?
देखो हाँ,
डॉक्टर ने क्या कहा? क्या कहा डॉक्टर ने?
डॉक्टर ने कहा कि राखी पवित्र है,
कहां से?
आगे से और पीछे दोनों साइड से, लेकिन उसको तुम्हें चेकिंग में 2 घंटे लगा दिए।
हाँ
मतलब क्या हो रहा था अंदर
चेकिंग हो रही थी और क्या होगा?
2 घंटे?
हाँ चेकिंग, ये तो 2 घंटे तो कम है, मुझे मेरी चेकिंग के लिए 5-6 घंटे लगते हैं।
अच्छा, तो जसलोक हॉस्पिटल में बहुत सारे लोग आए थे क्या? नहीं, बहुत ज्यादा चेकिंग को टाइम लगा दिया। बाय the way,
जैसे तुमने मेरा सर्टिफिकेट लिया, इमीडिएटली मैंने मेरे डॉक्टर को कहा कि मुझे इस आदमी पे विश्वास नहीं है, इसका अगवाड़ा पिछवाड़ा पूरा टेस्ट करो।
राइट.
तो सर्टिफिकेट आ चुका है कि डॉक्टर ने कहा तुम्हारा अगवाड़ा तो है ही नहीं, पिछवाड़ा तो तुम्हारा खंडाला घाट हो चुका है।
और अरे वो सर्टिफिकेट में पूरी तरह से लिखा है कि मैं पवित्र हूं और मैंने कुछ उनको पैसे नहीं दिए, मैंने ब्राइब नहीं किया है, और वो पूरी तरह से जेन्युइन सर्टिफिकेट है। राखी, क्या तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा है?
नहीं, विश्वास की बात ही नहीं है। मैं तो I am a virgin, I am a virgin.
वो मुझे पता है और पूरे इंडिया को पता है कि तुम वर्जिन हो, लेकिन मैं भी तो वर्जिन हूं ना।
Salman khan भी वर्जिन है, मैं भी हूं,
डेफिनेटली, और हम दोनों वर्जिन हैं और हमारी वर्जिनिटी,
और हमारे प्राइम मिनिस्टर भी वर्जिन है। हाथ मत लगाओ।
अरे उससे वर्जिनिटी ब्रेक नहीं होती है।
नहीं, फिर भी
अच्छा दीपक, राखी, आप लोग शायद से अपनी शादी को छोड़ के सारी बातें कर रहे हैं, तो मैं आप लोगों से ये जानना चाहूंगी, जो भी शादी की न्यूज़ आ रही है उसमें कितनी सच्चाई है ये हम जानना चाहेंगे, क्योंकि इससे पहले राखी आपका इंटरव्यू किया गया था, आपने साफ साफ मना किया था कि आप दीपक से आपको कोई लेना देना नहीं, आप उनको जानती
अच्छा
जी, मैंने पहले कहा था कि दीपक से शादी करने से
तक नहीं है, तो ये मुलाकात कब और कैसे? जी हाँ
अच्छा है कि मैं आत्महत्या कर लूं, मैंने कहा था।
जी।
लेकिन ये मेरे चरणों में गिर गए, 4 घंटे तक उठे नहीं, रोने लगे, रोने लगे मेरे चरणों में, और रो रो के अपना बुरा हाल कर लिया, खाना नहीं खाया, पीना नहीं पिया, रो रो के, रो रो के इन्होंने अपना बुरा, मैं बहन हाथ हटा,
हम्म हम्म हम्म।
नहीं नहीं सुनो इतनी, अरे एक्चुअली ठीक है, ओके ठीक है, तो मैं भी तो सिर्फ हाथ ही रख रहा हूँ ना यार, मैं कहाँ तुम्हारा मुंह बंद कर रहा हूँ।
मैं बात कर रही हूँ। तो इन्होंने इतने चरणों में रो रो के, रो रो के, मैं भी एक महिला हूं, मैं भी एक हिंदुस्तानी नारी हूं, एक आदमी कम औरत मेरे पैरों के नीचे इतना गिड़गिड़ा के रोए कि शादी करनी है मुझे, तुमसे प्यार करता हूँ राखी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ।
हाँ
कैसे बोला था बताओ, कैसे रो रो के बोला था तुम मुझसे प्यार करो, कैसे रोए थे बताओ।
बताता हूँ।
हाँ।
राखी मैं तुमसे प्यार करता हूँ।
अबे रो रहा है, सेक्स कर रहा है,
<laughs> मैं एक्चुअली थोड़ा हॉर्नी वे में रोता हूँ।
रो ऐसा रो रहे जो गिड़गिड़ा रहे थे, बताओ कैसे कैसे गिड़गिड़ा रहे थे।
राइट राखी <laughs> मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मेरे जो ये बिस्लरी के आंसू हैं ये तुम्हारे रिबॉक पे गिर रहे हैं, इसको टिश्यू से पोंछ लो राखी।
हाँ ऐसे। किसी प्रोडक्ट का नाम आप ले नहीं सकते हो, उन्होंने हमको पैसा दिया नहीं है।
ओ सॉरी, तो तुम्हारे जूते पे गिर रहे हैं तो तुम इसको पोंछ लो।
हाँ।
तो मैं बहुत रोया, यहां तक कि हमारे जो राखी है उसके पूरे जूते जो है वो गीले हो गए, और फिर राखी ने जो है वो मेरी बात मान ली और इसीलिए आज हम
मैंने सिर्फ हाथ हटा, मैंने तुम्हें कहा था कि तुम सिर्फ गिड़गिड़ाओ, डायलॉग बोलने नहीं बोला था। कि कैसे गिड़गिड़ाए थे तुम जब रोए थे मेरे चरणों में, मैं तुमसे प्यार करता हूं, मम्मा मम्मा भी तो थी साथ में।
हाँ, और मेरी मम्मी तुम्हें बहुत लाइक करती है क्योंकि मेरे
फिर सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ, जो ताला मैंने लगाया था वो चाबी सिर्फ इनको ही मिली।
और वो चाबी मेरे मम्मी ने बनवाई और जब मैंने वो राखी के ताले में घुसाई तो चाबी पूरी तरह से अंदर चली गई और वो ताला भी खुल गया।
खुश तो ऐसा हो रहा है चाबी घुसाई पर जैसे कि कुछ और घुसाया।
नहीं नहीं, मतलब चाबी मैंने घुसाई और ताला भी खुल गया, और इसीलिए राखी का जो स्वयंवर है उसका वर आज उसके सामने बैठा हुआ है, सामने नहीं सॉरी पीछे बाजू में बैठा हुआ है। तो मैं बहुत खुश हूं कि करोड़ों करोड़ों लोग जो राखी से प्यार करते हैं, लेकिन राखी की जो, हाँ
हमारी शादी, इससे फालतू बातें बंद करो, हमारी शादी में कितने सीआर और कितने पैसे खर्च होने वाले जनता को बता दो।
कुल मिला के ये शादी जो है उसके लिए बहुत बड़ा तो बजट नहीं है, लेकिन 70 करोड़ जो है वो
कल तो तुम मुझे 85 करोड़ बोल रहे थे, 15 करोड़ कैसे कम कर दिए?
तुमने कपड़े कैंसिल किए, वो न्यूड शादी होने वाली है। और जो 15 करोड़ जो हम लोग कैंसिल,
नहीं बट तुम अभी बार बार ऐसे बजट कम करते जा रहे हो, तुम शादी कर रहे हो नहीं कर रहे हो ये बता दो।
एक्चुअली कल जो मैंने बोला था वो रुपीस में था, ये मैं डॉलर्स में बोल रहा हूँ। हाँ, तो अच्छा बजट होगा शादी का। और उसके बाद में Bollywood की बहुत बड़ी बड़ी हस्तियां वहां पे शिरकत करने वाली है, यहां तक कि हॉलीवुड से मियां खलीफा और जॉनी सिंस भी आने वाले हैं, जो कि बहुत बड़े पॉर्न स्टार है वहां के।
पॉर्न स्टार क्या करेंगे हमारी शादी में?
अरे तो वो हनीमून में थोड़ी आ रहे हैं, वो तो शादी में आके सिर्फ हमें विश करेंगे।
पर पॉर्न स्टारों को क्यों बुला रहे हो? मैंने यहां से अमिताभ बच्चन जी को, शाहरुख जी को, सलमान जी को, करीना जी को, दीपिका, रणवीर वगैरह, तैमूर, ये सब आ रहे हैं।
अरे तो वो वहां पे ऐसे, तो हॉलीवुड में वो मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं, क्योंकि मैं एलए में रहता हूँ, मलीबू में। और
अबे तू एले में रहे कि खंडाला घाट में रहे, मुझे क्या करना है? लेकिन तुम पॉर्न स्टार को क्यों बुला रहे हो? सनी लियोनी को बुलाया तुमने?
नहीं, क्योंकि सनी लियोनी और तुम एक दूसरे को पसंद नहीं करते हो, और इसीलिए मैंने नहीं बुलाया, क्योंकि मैंने तुम्हारे वीडियोस देखे।
किसने कहा सनी लियोनी को मैं पसंद नहीं करती?
सनी लियोनी ने नहीं, सनी लियोनी ने खुद कहा उसके
मेरी बहन है वो, इतनी मेहनत करके वो आगे बढ़ी है। कितनी मेहनत, तुमसे ज्यादा मेहनत उसने करी है।
नहीं
YouTube में देखो कितनी मेहनत लगती है सब करने में। आता है क्या तुमको कुछ? ये शर्म आनी चाहिए तुम्हें। मुझे भी ऐसे मेहनत करवाओ जल्दी।
नहीं, हाँ, मैं यही चाहता हूं कि जितनी सनी लियोनी ने मेहनत की है उससे तिगनी या छठगुनी हमारी राखी करेगी, और वो हॉलीवुड में मेरा नाम।
वो इतनी मेहनत कर, ऐसा देखो किसी औरत को ऐसा ना बोलो।
हाँ हाँ,
YouTube में मैंने इतना देखा, इतनी मेहनत कर करके वो आगे बढ़ी है,
राइट, नहीं नहीं, ये बात माननी पड़ेगी।
तो ही ना करो तुम उसकी इतनी।
हाँ।
राखी कैसे ढूंढा आपने इतना अच्छा दूल्हा आपने?
हाँ, और दूसरी क्वेश्चन ये है राखी,
कहाँ मिला ये? इतना होनहार गुण, सर्वगुण संपन्न।
ये बेंचोद मेरी किस्मत मारी गई थी, दिमाग का भोसड़ा हो गया है मेरे।
<laughs>
जैसा लंड जैसा दूल्हा मिला बेंच।
अरे राखी जी इतना मत बोलिए।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं है। राखी मुझे प्यार से लंड कहती है, बट मैं सच कहूं वो मुझे बहुत प्यार करती है और बहुत मुझे इतना प्यार करती है राखी, तो मजाक मजाक में वो अगर मुझे कुछ कहती भी है तो मुझे बुरा नहीं लगता है, क्योंकि हमारी जो राखी है वो बड़बोली है, लेकिन दिल से वो बहुत अच्छी है।
तो राखी अगर आप उनके साथ खुश नहीं हो, आपको इतना अभी टेंशन लग रहा है, तो फिर आप शादी क्यों कर रहे हो?
अच्छा।
जी मैं शादी इसलिए कर रही हूँ ताकि शादी के बाद भी मैं पवित्र रहूं, क्योंकि
नहीं नहीं नहीं, वो बहुत <laughs>
ये शादी के बाद भी हमारी भाई बहन की जोड़ी बनी रहे।
पर शादी के बाद राखी कौन भाई बहन की जोड़ी रहता है? लाइक शादी के बाद you guys are like अब
excuse me, ऐसी कौन सी दुनिया में लिखा है कि शादी के बाद सेक्स होना जरूरी है? ऐसी कौन सी दुनिया में लिखा है कि शादी के बाद भाई बहन हम लोग बन के नहीं रह सकते?
बट
नहीं, बिल्कुल नहीं,
आप
शादी
क्योंकि
ये
भाई बहन थोड़ी
शादी का रिश्ता अलग होता है, भाई बहन का रिश्ता अलग होता है।
भाई बहन का रिश्ता खराब कर रहे हैं ना।
राखी
सेक्स बट शादी भाई बहन में नहीं होती है, ये एक आप अलग लोगों को
नहीं होती है।
नहीं नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है कि राखी ने टकीला शॉट लगाया।
ज्ञान दोगे तो उसके बारे में।
अभी हम लोग थोड़ी देर पहले एक रेस्टोरेंट में थे जहां पे राखी ने तीन, नहीं तो
What? मैं शराब नहीं पीती, मैं पवित्र हूँ, प्लीज।
नहीं मतलब थोड़े तुमने लगाए थे ना यार, झूठ मत कहो यार। अरे मैंने ही तो तुम्हारे मुंह में डाले थे टकीला शॉट्स की पिचकारियां।
क्या शट अप, मैं सब नहीं करती। नहीं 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 नहीं, मैं देखिए ऐसा नहीं है, हम लोग की शादी हो रही है और हम लोग बिल्कुल,
नहीं नहीं, मतलब एक्चुअली इसने खट्टी लस्सी की पिचकारी पी है मुझे लगता है, शायद इसीलिए इसका दिमाग काम नहीं कर रहा है। हम लोग, मैं एक सच्चा मर्द हूं।
मेरा दिमाग एकदम ठिकाने पे है, प्लीज।
अरे तो मैं लॉस एंजलिस से आया हूं, ये सुनने के लिए आया
तुम्हारा दिमाग काम नहीं कर रहा है।
उसको बोलने कम बोलना है यार।
हूं क्या? देखो लॉस एंजलिस से इतने दूर से मैं आया हूं।
अरे दीपक जी आप कम बोलो, राखी जी बोलने दो।
हाँ बोलो।
राखी जी, जैसे कि आपने बताया कि बड़े बड़े,
ये लंडूस कब से बोला जा रहा है, मुझे मौका ही नहीं दे रहा है।
हाँ आपको बोलने दो।
<laughs> ओके हाँ बोलो।
राखी जी जैसे आपने बताया कि शादी में बड़े बड़े सेलेब्स आएंगे, आमिर खान, Salman khan, शाहरुख खान वगैरह। सो क्या वो नेकेड शादी में सभी नेकेड होंगे या फिर आप जैसा?
हाय हाय, मुझसे पहले तो तुम मजे ले रहे हो, तुमने अपनी आंखों में सारे स्टार को नंगा कर दिया।
<laughs>
तो क्या ये हमारे स्टार्स को न्यूड रहेंगे या ये कपड़े पहनेंगे?
डेफिनेटली जो भी शादी में आएगा उसको अनजिप और अनबटन होना होगा, क्योंकि ये मैंडेटरी है, क्योंकि ये शादी बहुत स्पेशल होने जा रही है।
देखिए अमेरिका में एक ऐसा होता है, अभी मुझे बोलने दे।
बोलो बोलो।
देखिए अमेरिका में ऐसा होता है कि न्यूड शादी भी होती है। अगर शायद आप लोग को नहीं पता है तो आप देख लीजिए। मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि न्यूड शादी करने के, मेरे तो बड़े बड़े सपने थे कि मेरे भी लहंगे करोड़ों में सीआर में आए, लेकिन अभी Deepak kalal ने जो है पूरा बजट जो है ख़त्म कर दिया और उन्होंने न्यूड शादी के लिए घोषणा कर दी। और उन्होंने कहा जितने भी सेलिब्रिटीज़ के तुम्हारे आएंगे सब सेलिब्रिटी, अमित जी वगैरह, शाहरुख खान, Salman khan जी,
तैमूर,
आमिर खान जी, ऐश्वर्या राय, अभिषेक बच्चन, शाहिद कपूर, सैफ अली खान, कितना और क्या क्या नाम है
सनी लियोनी,
उसको तो,
मिया खलीफा,
अरे वो पहने ना पहने की बात है।
जॉनी सिंस, ये सब आने वाले।
तो क्या है ना कि वहां पे अमेरिका में ऐसा होता है कि सिर्फ आगे केले के पत्ते, नीचे केले के पत्ते और फूल लगा के ही आप शादी में आ सकते हैं। वैसे एक शादी का ट्रेंड चल रहा है अमेरिका में, क्योंकि जब हम अमेरिका का पिज्जा ले सकते हैं, कोको कोला ले सकते हैं, वहाँ की सारी चीजें ले सकते हैं पश्चिम की, है हाँ?
केले ले सकते हैं, अमेरिका के केले।
तुम्हें केलों में कुछ ज्यादा इंटरेस्ट है, तुम केले ले लेके बड़े हुए हो।
नहीं मतलब नहीं, जब
तो क्या जब हम वहाँ का हैश मीटू ले सकते हैं तो वहाँ की शादी क्यों नहीं ले सकते?
राइट।
तो इन्होंने ऐसा डिसीजन लिया है। मेरा तो इंटरेस्ट नहीं है न्यूड शादी का, बट आपने लिया है तो मैं आपके लिए न्यूड हो सकती हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है।
नहीं, मैं बहुत खुश हूँ।
लेकिन मैं चश्मे पहनूंगी,
कौन सा?
चश्मे पहनूंगी मैं, ताकि मेरी आंखें ढकी रहे।
अच्छा, मतलब ओके ओके ठीक है। नहीं, ये बहुत अच्छी बात है।
लेकिन मेरे मेरे फुर्जे दिख जाएंगे, उसका क्या है, उसका क्या करोगे?
नहीं, स्टार्टिंग में तुम्हें ऑकवर्ड फील होगा, लेकिन एक बार आदत डाल दोगी तो रोज ही भी वैसे घूमोगी फिर। आदत हो, मतलब आदमी को आदत डालनी चाहिए उसकी, मतलब हमें जो है वो इको हाँ,
किसकी फुर्जा दिखाने की? और तुम्हारा फुर्जा दिख जाएगा, उसका क्या है?
तो मेरे तो वीडियो में मैं दिखाता हूं ना।
लेकिन दीपक, आपको अच्छा लगेगा आपकी वाइफ न्यूड घूमेगी सबके सामने रोज रोज?
देखो, मैं इस बात को गलत नहीं मानता हूं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि
तुम इस बात को गलत नहीं मानते हो कि मेरा कोई शरीर देख ले?
अरे क्योंकि सोच लोगों की बदलनी है, हमें लोगों की सोच बदलनी है।
ये कैसा पति है?
राखी, तुम समझने की कोशिश करो, अगर वो सोच अच्छी होगी तो हमें जो है वो नंगी चीज भी देखकर कोई मन में बुरे ख्याल नहीं आएंगे।
ऐसा कहाँ है कोई आदमी है इस दुनिया में ऐसा?
अरे मुझे ही देख लो, अगर कोई चीज ऐसी देखता हूं तो मुझ में बुरी फीलिंग नहीं आती है।
लेकिन ये आपको आदमी कहाँ बोल रही है?
आ?
ये तो आदमी है ही नहीं।
नहीं, क्योंकि वहां पे ये आम बात है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी हमें हमारी सोच बदलनी चाहिए। और कोई लड़की अगर नग्न है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो बुरी है।
ये बात बताओ कि मुझे मेरे सोशल मीडिया पे सब कहते हैं कि तुम इसके साथ शादी करोगी तुम्हारे सुहागरात नहीं होगी, नहीं होगी, ये तो छक्का है, ये तो नामर्द है। तो भाई क्या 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 मैं बोलूं दुनिया को बताओ कौन हो तुम?
उनको ऐसे कहो कि 31 दिसंबर नाइट को लाइव सुहागरात होगी, इंस्टाग्राम, फेसबुक, हर जगह से लाइव सुहागरात होगी।
लेकिन मेरे साथ या किसी आदमी के साथ
नहीं, डेफिनेटली तुम्हारे साथ।
कौन करेगा?
मतलब तुम इस बात के लिए अग्री नहीं हो?
बट कौन करेगा? कौन?
मतलब मैं करूंगा डार्लिंग,
क्या करेंगे आप?
क्या करोगे?
लाइव सुहागरात करेंगे हम लोग।
क्या
और इसमें मुझे नहीं लगता है कि कुछ गलत है, क्योंकि इससे समाज को प्रूव हो जाएगा कि मैं एक हट्टा कट्टा मर्द हूं। और मुझे ऐसा लगता है कि राखी जो मुझे गलत समझ रही है, उसको भी इस बात का एहसास होगा।
तुम्हारे सारे दोस्त कह रहे हैं, देखो इंस्टा पे सब जगह मुझको कैसे कैसे वीडियो भेज रहे हैं कि Deepak kalal तो कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता। अब बताओ कैसे विश्वास करके मैं तुमसे शादी करूं, बताओ।
तो इसमें विश्वास करने की कोई बात नहीं है, जब करेंगे तो वो विश्वास को हम यकीन में बदल देंगे, क्योंकि हम वो मर्द है जो दर्द दे सकते हैं।
चलिए।
हाँ तो तुम मर्द हो कि नामर्द हो?
नहीं, डेफिनेटली मैं मर्द हूं और उसका मैं एहसास जो है वो राखी को डेफिनेटली दूंगा।
ठीक है, तो अभी ये मंगलसूत्र मैं आपके लिए लाई हूँ और आपको पहना रही हूँ।
मंगलसूत्र,
हाँ, सदा सुहागन रहो।
ये तो दंगल सूत्र लग रहा है।
तो दंगल ही तो होने जा रहा है, सदा सुहागन रहो।
कम ऑन, लेकिन ये मंगलसूत्र तो लड़का लड़की को पहनाता है, तो तुम मुझे क्यों पहना रही हो?
तो लड़की लड़की को पहना रही है ना।
तो शादी में तो
तो इसके लिए गाना हो जाए,
कौन सा गई गली तेरी नार सुनहरे कोठे में, ये गाना तुम गवाओ तो कौन?
चल नहीं, सुने चंपा सुने तारा, कोई जीता कोई हार।
सुनो तारा कोई जीता। कम ऑन राखी, तुमने मुझे क्या बना दिया है ये? मुझे ये कतई पसंद नहीं है।
अरे इसे पहने रखो।
मैं एक मर्द हूं और तुम मीडिया के सामने मुझे क्या साबित।
हाँ जो तुम हो।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरे वीडियोस में मैं लड़कियों की एक्टिंग करता हूं, लेकिन रियलिटी में मैं एक हाचा काटा मुश्तंडा मर्द हूं और इसका एहसास मैं Rakhi Sawant को दिलवाऊंगा।
ओके।
और मुझे ऐसा लगता है कि 31 दिसंबर के रात के बाद
अच्छा सर, तुमने सब लोग को इनवाइट किया कि नहीं, पासपोर्ट वगैरह सबके?
डेफिनेटली जितने भी मीडिया के लोग हैं उनको मैं यही कहना चाहूंगा कि आपको एलए में आना है,
और आपके पासपोर्ट डिटेल्स प्लीज दीजिए, आपके टिकट्स।
दीजिए, गिफ्ट लाना मना है।
और आज हाँ, और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आज मैंने ये जो साड़ी पहनी है, ये अमेरिका का फ्लैग जो है, जो हमारे मैकडोनल्ड ट्रम्प जी ने मुझे ये साड़ी गिफ्ट करी है। और वो कहते हैं कि रॉकी एक टाइम पे तो अपने प्राइम मिनिस्टर का फोटो लगाया था, वो बहुत नाराज हुए थे, वो कहने के लिए था, बट वो नाराज नहीं हुए तो बहुत खुश थे, क्योंकि अमित जी ने मुझे खुद कहा था कि आप लगा सकते हो, doesn't matter, so don't worry. McDonald Trump मेरे साथ है। उन्होंने ये कहा था कि आज सुबह ही मुझे 5:30 बजे ये साड़ी अमेरिका से आई गिफ्ट, और तभी मैंने ये साड़ी पहनी है और मुझे लगता है कि मैं इसमें काफ़ी खूबसूरत लग रही हूँ। और मैकडोनल्ड ट्रम्प जी ने 5-6 अपने फ्लाइट भेजे। ये क्या कर रहे हो?
मैं ये कहना चाहता हूं कि
एक मिनट, अभी मैं कंप्लीट नहीं हुआ। 5-6 फ्लाइट चार्टर्ड भेजे हैं सारे स्टार्स के लिए। Bollywood स्टार्स मेरी शादी में आएंगे, आएंगे ना?
जरूर आएंगे, लेकिन ये साड़ी तो मैकडोनल्ड ट्रम्प ने दी है, लेकिन अंदर जो ब्रा और पैंटी है वो मैंने Deepak kalal ने दी है और वो भी चॉकलेट फ्लेवर की है,
कितना घटिया आदमी है। तुम्हारी सुई ब्रा और पेंटी पे क्यों टिकी रहती है?
क्योंकि वही असली लज्जा का रक्षण करती हैं। भले वो 4 इंच की होती है, लेकिन मेन पुर्जे की लज्जा का रक्षण वही तो करती है डार्लिंग।
राखी जी, इन दिनों बिग बॉस के घर पे काफी बहुत ही घमासान हुआ है, लड़ाई हो रही है सुरभि राणा, आप कितना फॉलो कर रही है? थोड़ा सा बिग बॉस के बारे में थोड़ा सा आप अपना प्रतिक्रिया दीजिए।
देखिए मेरी शादी है, ये big boss Dig boss wig boss के बारे में बात न करे please. You try to understand.
लेकिन वहाँ लेकिन
मैं उनका बिग बॉस हूं।
मेरी शादी है और मेरे लिए मेरे पास बिल्कुल समय नहीं है। मेरी मेहंदी, हल्दी, संगीत में आपने देखा कि Deepak kalal ने कितना अच्छा डांस किया। दीपू थोड़ा डांस करके दिखाओ एक वाला, कौन सा कर, एक मिनट, हाँ थोड़ा आपको एक डांस करना।
एक मिनट। और राजा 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 को उठा ले पानी पूरा, चटाई तू बिछा जा, बाहियों में कसी के सैया, मार लो कचा कच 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 कच, बाहियों में कसी के सैया, मार लो कचा कच कच कच। तो ये डांस जो है ये हम करने वाले हैं।
वाह, हमारे संगीत का डांस है ये, और हम लोग संगीत में ऐसा डांस करने वाले हैं।
राखी जी, लेकिन वहाँ पे मराठी जो मेगा है उसके बार बार मराठी होने का।
जी आपका हो गया?
हो गया, हो गया, बस thank you.
शादी का हो गया
हाँ जी,
हाँ
जी, धन्यवाद धन्यवाद।
thank you.
प्लीज आप सब लोग हमारी शादी में आइए।
राखी जी, आपने माफी मांगा है सारा अली खान और आपने
बंद कर दो। अरे बता दिया नहीं।
एक आखिरी सवाल राखी, काफी सारे फैंस हैं जो कह रहे हैं कि राखी का कोई नया ड्रामा है, उनसे आप क्या कहेंगे उन फैंस से?
देखिए मैं तो सारी जिंदगी जवाब देते देते थक गई हूँ। जब मुझे चोट लगी तो लोगों ने कहा कि ये ड्रामा है और रेबल मार के मुझे चली गई। अब मैं शादी कर रही हूँ तो लोग कहते हैं ड्रामा है। मैंने तो पति मांगा था लेकिन मुझे मिला पतीला। मैं क्या करूँ? तुम पति ले ही हो, आओ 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 आओ, पति ले ही हो, क्या करूँ बताओ। इन्होंने प्रपोज किया मुझे।
बस मैं पतीला हूं तो तुम्हारा पुलाव मेरे अंदर पकने देना।
हैं?
हाँ, और ये पुलाव जो है ये डेफिनेटली पकेगा।
पुलाव,
और ये शादी का पुलाव खाने के लिए आप सबको आना है, क्योंकि ये शाही बिरयानी बनने वाली है।
क्या हमारा पुलाव पकेगा? सुनो, हमारा पुलाव पकेगा तो उसमें आलू वगैरह सब कौन डालेगा?
उसमें सिर्फ आलू नहीं होंगे, काजू होंगे, किशमिश होंगे और बहुत सारी चीजें होगी जो आपके टेस्ट बढ़ाएगी और आपको असली स्वाद देगी।
हम्म हम्म हाँ, तो मतलब हमारा पुलाव बनेगा।
डेफिनेटली।
तो अब 31st को ही देखते हैं
या 31st को आप आना,
क्या हमारा पुलाव बनता है या बिगड़ता है।
या डेफिनेटली। और उसी दिन रात को लाइव सुहागरात होगी और वो भी आप जरूर देखना।
चलो गाइस, thank you.
ठीक है,
राखी, एक आखिरी
चलो बाय,
बस बस,
सवाल, सारा खान और आपका जो बयान था बुर्का को लेकर वो काफी चर्चित है, तो उस पर आप क्या कहेंगे? काफी लोग जो है।
मुझे नहीं लगता कि हमने ऐसा कोई बयान दिया है और मुझे नहीं लगता वो सब लोग पब्लिसिटी स्टंट कर रहे हैं और उन्हें पब्लिसिटी चाहिए। मुझे नहीं लगता सारा ने ऐसा कुछ भी गलत बोला है और ना ही मैंने कुछ बोला है। अगर बोला भी होगा तो हम बहुत पहले माफी मांग चुके हैं। Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thanks Rakhi.
चलो thank you guys.
Love you. मुझे टाटा कर जो, मो टाटा
क्या कर जो?
टाटा कर जो, करो तुम भी करो, सबको कहो करो, मुझे टाटा कर जो, मुझे टाटा कर जो, मो
क्या मुझे टाटा कर जो, टाटा, मुझे टाटा कर जो।
आ जाओ अंदर।
मो करो, बाय, टेक केयर, मो टाटा।